आज से हम दूसरा अध्याय पढ़ने वाले हैं उसमें क्या है? पूर्ण संख्याएँ। तो हम पूर्ण संख्याएँ के बारे में पढ़ेंगे। क्या होती हैं पूर्ण संख्याएँ? इस पे आधारित प्रश्नों को सॉल्व करना है, ठीक है, बनाना है। तो सबसे पहले हमको देखना होगा हमें कि अगर हम जानते हैं, जैसे कि हम जानते हैं कि जब भी हमको किसी भी चीज़ को गिनना होता है तो हम गिनती प्रारंभ कैसे करते हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, ऐसे। तो कहाँ से प्रारंभ करते हैं? एक से शुरू करते हैं, ठीक है। एक से शुरू करते हैं, इसीलिए जब हम गिनती प्रारंभ करते हैं, ये हमारे सम्मुख प्राकृतिक रूप से आती है, ठीक है। ये हमारे मतलब कहने का मतलब है कि जब भी हमें बोला जाएगा तो हम ज़ीरो से शुरू नहीं करेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच ऐसे करेंगे शुरू। तो ये हमारे प्राकृतिक रूप से आता है, ठीक है। इसीलिए इसको हम क्या बोलते हैं? प्राकृतिक संख्या बोलते हैं। प्राकृतिक संख्या कितना से शुरू होता है? एक से शुरू होता है, एक से जाता है बहुत आगे तक, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, कितना भी। इसीलिए गणितज्ञ इन गणन गिनने वाली संख्याओं को प्राकृत संख्या कहते हैं, ठीक है। इसीलिए इसको प्राकृत संख्याएं बोली जाती है। आगे देखते हैं पूर्ववर्ती और परवर्ती। पूर्ववर्ती और परवर्ती किसको बोलते हैं? दी हुई एक प्राकृत संख्या में अगर एक जोड़ दें तो आप अगली प्राकृत संख्या प्राप्त कर सकते हैं, अर्थात उसका परवर्ती सक्सेसर प्राप्त कर लेते हैं। कहने का मतलब यह है कि कोई भी प्राकृत संख्या हो, एक हो, दो हो, पाँच हो, दस हो, बीस हजार, मतलब लाख, कितना भी हो प्राकृत संख्या, <coughs> उसमें आप एक जोड़ दिए तो आप एक प्राकृत संख्या प्राप्त करेंगे, और जो प्राकृत संख्या प्राप्त करेंगे वो क्या हो जाएगा आपका, ये पहले वाला का क्या हो जाएगा, सक्सेसर हो जाएगा, परवर्ती हो जाएगा, ठीक है। जैसे कि सोलह का परवर्ती क्या होगा, सत्रह होगा, सोलह में एक जोड़ दिए सत्रह आ गया, ये सोलह का परवर्ती है। उन्नीस का परवर्ती क्या होगा, उन्नीस का बीस होगा, उन्नीस में हम क्या जोड़ दिए, एक जोड़ दिए तो बीस हो गया। इस प्रकार आगे भी चलता रहेगा। मतलब आप किसी भी चीज़ का परवर्ती निकालना चाहते हैं उसमें एक एक जोड़ते जाइए। आपसे अगर पूछ दिया जाएगा कि पाँच सौ का परवर्ती क्या है, तो पाँच सौ में एक जोड़िएगा तो क्या होगा, पाँच सौ एक, पाँच सौ एक है पाँच सौ का परवर्ती। फिर पूछ दिया जाएगा कि पचास का परवर्ती बताओ, तो पचास में एक जोड़िएगा तो आ जाएगा इक्यावन, तो क्या हो गया, इक्यावन क्या है, पचास का परवर्ती है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको मतलब सवाल दिया गया है, उससे पहले पूर्ववर्ती समझ लेते हैं। अब यहाँ परवर्ती में एक जोड़ते हैं, पूर्ववर्ती में एक घटा दीजिए। कोई भी संख्या से अगर एक घटा देते हैं तो उसका पूर्ववर्ती निकल जाता है। जैसे सत्रह का पूर्ववर्ती अगर कोई पूछा पूछा आपसे, तो आप सत्रह में से एक घटाइए तो कितना आएगा, सोलह। सोलह क्या है, सत्रह का पूर्ववर्ती है, ठीक है। उसी तरह से बीस का पूर्ववर्ती क्या होगा, उन्नीस, एक घटा देना है। उसी तरह से आपसे पूछ दिया जाएगा कि पचास का पूर्ववर्ती क्या होता है, तो पचास में से एक घटाइएगा तो कितना आएगा, उनचास आएगा। वो किसका पूर्ववर्ती हो गया, पचास का पूर्ववर्ती हो गया, ठीक है। पूर्ववर्ती और परवर्ती में समझ में आया, परवर्ती मतलब एक न, एक संख्या आगे और पूर्ववर्ती मतलब एक संख्या पीछे का, ठीक है। पूर्ववर्ती मतलब एक संख्या पीछे का लेना है, परवर्ती मतलब एक संख्या आगे का लेना है, ठीक है। यहाँ पे आपसे यहाँ पे कुछ सवाल पूछ दिया गया है, ठीक है। ये सब इतना सारा दिया हुआ है, संख्या दिया हुआ है, इसको इसको, इसका पूर्ववर्ती और परवर्ती दोनों लिखना है। उन्नीस का पूर्ववर्ती क्या हो जाएगा? उन्नीस का पूर्ववर्ती अठारह हो जाएगा। पूर्ववर्ती मतलब क्या होता है? एक संख्या पहले का, तो ठीक है, एक पहले का मतलब उन्नीस का एक घटा दीजिएगा तो अठारह आ जाएगा। इसी में अगर इसी का परवर्ती निकालिएगा तो एक जोड़ दीजिए, कितना हो जाएगा? बीस होगा इसका परवर्ती, ठीक है। ऐसा कोई ए, क्या कोई ऐसी प्राकृतिक संख्या है जिसका कोई पूर्ववर्ती नहीं है? बताइए, ऐसी कोई प्राकृतिक संख्या है जिसकी कोई पूर्ववर्ती नहीं है? हाँ, अभी अभी के हिसाब से हम जानते हैं कि एक जो है, एक की पूर्ववर्ती नहीं है, अभी जानते हैं हम लोग, अभी से पूर्ण संख्या के बारे में हमको ज्ञात नहीं है, तो हम ऐसा कह सकते हैं। क्या कोई ऐसी प्राकृतिक संख्या है जिसका कोई परवर्ती नहीं है? क्या कोई अंतिम प्राकृतिक संख्या है? नहीं, कोई भी ऐसा प्राकृतिक संख्या नहीं है जिसका परवर्ती नहीं है, और कोई भी अंतिम संख्या नहीं है। हम नहीं जानते हैं कहाँ तक गिन सकते हैं, एक से लेकर हज़ार, दो हज़ार, लाख, करोड़, अरब, खरब, मिलियन, नील, वहाँ तक जाएंगे, उसके आगे भी होता है, मतलब हम लास्ट में पता नहीं सकते हैं कि आखिरी में क्या होगा, अंतिम में क्या होगा, ठीक है। संख्या तीन का पूर्ववर्ती, संख्या तीन का एक पूर्ववर्ती और एक परवर्ती है, ठीक है। इसका तीन तीन का एक पूर्ववर्ती होगा, एक परवर्ती होगा। दो के बारे में आप क्या सोचते हैं? इसका परवर्ती तीन है, पूर्ववर्ती एक है, एक एक के परवर्ती और पूर्ववर्ती दोनों है, ठीक है। अब इससे सवाल पूछ रहा है कि एक जो है इसका पूर्ववर्ती और परवर्ती है कि नहीं? परवर्ती तो है, एक में एक जोड़िएगा दो आएगा, दो क्या है इसका परवर्ती है, लेकिन पूर्ववर्ती है कि नहीं? एक में एक घटा एक कितना आएगा, ये सोचना है, इस पे बात करते हैं अभी। हम अपने स्कूल के बच्चों की बच्चों की संख्या को गिन सकते हैं, ठीक है। हम किसी शहर में रहने वाले व्यक्तियों की संख्या भी गिन सकते हैं, हम भारत में रहने वाले व्यक्तियों की संख्या को गिन सकते हैं, संपूर्ण विश्व के व्यक्तियों की संख्या गिन सकते हैं, हर चीज़ गिना जा सकता है। हो सकता है कि आकाश, आसमान में स्थित तारों या अपने सिर में बालों को भी गिन, को भी संख्या में गिन न पाएँ, परंतु यदि हम इन्हें गिन पाएँ तो इनके लिए कोई संख्या अवश्य होगी, ठीक है। हो सकता है जैसे कि आसमान में कितने तारे हैं, हमारे बाल में कितने, हमारे सर में कितने बाल हैं, इसको हम गिन ना पाएँ, लेकिन अगर गिनते अगर हैं, अगर हम गिनते हैं तो इसके लिए एक संख्या हो सकता है, कोई भी संख्या जरूर होगा। तो ऐसा नहीं है कि गिन नहीं पाएंगे हम बाल, अगर गिनने बैठ गए तो गिन सकते हैं, लेकिन इसके लिए बहुत बड़ी संख्या होगी, ठीक है, गिनना। आगे देखते हैं, परंतु यदि हम गिन पाए तो इनके लिए कोई बड़ी संख्या अवश्य होगी। फिर हम ऐसी संख्या में एक जोड़कर उसे क्या करेंगे, फिर उससे अगली संख्या प्राप्त कर लेंगे एक जोड़ के, ठीक है। ऐसी स्थिति में हम दो व्यक्तियों की सिरों के बालों की संख्या तक को लिख सकते हैं, ठीक है। अब यह शायद स्पष्ट है कि सबसे बड़ी कोई प्राकृतिक संख्या नहीं है। पता चला अभी बोले कि हम आप एक एक जोड़ते जाइए, कब तक एक जोड़ रहे हैं? अभी एक में एक जोड़े दो आया, दो में दो में एक जोड़े तीन आया, तीन में एक जोड़े चार आया, इस तरह से जोड़ते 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 करोड़ में एक जोड़ देते एक करोड़ एक आया, इस तरह से कब तक हम जोड़ते रहेंगे? तो इससे हमको पता चलता है कि जो अंतिम प्राकृतिक संख्या है वो नहीं है, ठीक है, उसको प्राप्त नहीं किया जा सकता है। उपरोक्त प्रश्नों के अतिरिक्त हमारे सम्मुख अनेक अन्य प्रश्न आते हैं। जब हम प्राकृतिक संख्याओं के बारे के साथ कार्य करते हैं, आप ऐसे कुछ प्रश्नों के बारे में सोच सकते हैं और अपने मित्रों के साथ उनकी चर्चा कर सकते हैं। आप इन प्रश्नों में से अनेक के उत्तरों के संभवतः ज्ञात नहीं कर पाएंगे, ठीक है। अब देखते हैं हम पूर्ण संख्याएं क्या होती हैं। पूर्ण संख्या के बारे में हमको सीखना है। हम देख चुके हैं कि प्राकृतिक संख्या कहाँ से, एक से शुरू होती है, ठीक है, एक का कोई पूर्ववर्ती नहीं होता है। हम बोले थे कि प्राकृतिक संख्या जो है उसका पूर्ववर्ती क्या होगा, मतलब एक जो प्राकृतिक संख्या उसका पूर्ववर्ती क्या होगा, उससे पहले क्या आता है वो तो नहीं है, हमें नहीं पता है। प्राकृतिक संख्या कहाँ शुरू होता है, एक से शुरू होता है। अब जान रहे हैं कि एक से शुरू होता ही है और एक के पहले हमको मालूम ही नहीं कि कुछ होता है, तो हम नहीं बोल सकते हैं कि प्राकृतिक संख्या जो एक है उसका कोई पूर्ववर्ती होगा, ठीक है। प्राकृतिक संख्याओं के संग्रह में हम जीरो को <clears throat> शून्य को एक के पूर्ववर्ती रूप में लिख सकते हैं। तो देखिए, अगर हमको एक का पूर्ववर्ती लिखना होगा तो उसके उससे पहले क्या लिख सकते हैं, जीरो लिख सकते हैं, ठीक है। प्राकृतिक संख्या शून्य के साथ मिलकर पूर्ण संख्याओं का संग्रह बनाती है। अब हम अगर एक उसमें मिला दिए, जीरो मिला दिए, तो ये क्या बन गया, ये पूर्ण संख्या बन गया, ठीक है। प्राकृतिक संख्या में अगर शून्य मिला देते हैं तो क्या बन जाता है, पूर्ण संख्या बन गया। अब यहाँ पे आप सोच सकते हैं, आप बोल सकते हैं आप कि जो प्राकृतिक संख्या एक है उसका पूर्ववर्ती क्या होगा, जीरो होगा। तो इसको हम क्या बोलेंगे, तो ऐसी संख्या जो जीरो से शुरू होके कहाँ तक जाती है पता नहीं है, ठीक है, पता नहीं है कहाँ तक जाएगी, नंबर आपको मालूम नहीं, अंतिम संख्या आपको मालूम नहीं है, तो जीरो से शुरू होती है वैसी संख्या को हम क्या बोलते हैं, पूर्ण संख्या बोलते हैं, होल नंबर। और जो एक से शुरू होती है उसको क्या बोलते हैं, प्राकृतिक संख्या, नेचुरल नंबर, ठीक है। क्या अब प्रयास कीजिए, मतलब कुछ सवाल दिया हुआ है, ठीक है। क्या सभी प्राकृतिक संख्याएं पूर्ण संख्याएं भी हैं? हाँ हैं। पूर्ण संख्या में क्या होता है, जीरो से शुरू होता है, और प्राकृतिक संख्या कहाँ से, एक से शुरू होता है, तो जितना भी प्राकृतिक संख्या है वो पूर्ण संख्या में आ जाएगा, ठीक है। क्या सभी पूर्ण संख्या प्राकृतिक संख्याएं हैं? नहीं है। पूर्ण संख्या कहाँ से, जीरो से शुरू होता है, प्राकृतिक संख्या एक से, तो हम जीरो से शुरू करेंगे तो पूर्ण संख्या हो गया पूरा, वो प्राकृतिक संख्या नहीं हो सकता है पूरा सब, क्योंकि जीरो प्राकृतिक संख्या नहीं है। सबसे छोटी पूर्ण संख्या कौन सी है? जीरो। सबसे बड़ी पूर्ण संख्या कौन सी है? मालूम नहीं है। सबसे बड़ी पूर्ण संख्या हम क्या लिख सकते हैं वो पता नहीं है, ठीक है, लेकिन सबसे छोटी हमको मालूम है कहाँ से शुरू हो रहा है।
अपनी आ, अपनी पिछली कक्षा में आप पूर्ण संख्याओं पर सभी मूलभूत क्रियाएँ जैसे जोड़, व्यकलन, गुना, भाग करना सीख चुके हैं। आप यह भी जानते हैं कि इनका प्रश्नों को हल करने के लिए में किस प्रकार अनुप्रयोग किया जाता है, ठीक है। आइए हम इन संक्रियाओं को एक संख्या रेखा पर <clears throat> करें। देखिए, <clears throat> अभी पिछली कक्षा में हमने पढ़ा था जोड़ घटाओ गुना भाग, जितना तरह का था सब चीज़ हम लोग पढ़ चुके हैं। उसमें पूर्ण संख्या का इस्तेमाल भी करते थे। लेकिन अब हम क्या करते हैं, हम संख्या रेखा की मदद से इन चीज़ों को करते हैं। जोड़ को संख्या रेखा की मदद से करेंगे, व्याकलन को संख्या रेखा की मदद से करेंगे, गुणा है, भाग है, इन लोग को हम क्या करेंगे, संख्या रेखा का मदद लेके करेंगे इनको, ठीक है। <clears throat> तो सबसे पहले हम क्या समझते हैं, संख्या रेखा क्या है, ठीक है। एक रेखा खींचना है, एक रेखा खींचिए, इस पर एक बिंदु अंकित कीजिए, इस बिंदु को ज़ीरो नाम दीजिए, ठीक है, शून्य नाम देना है। शून्य के दाईं ओर एक अन्य बिंदु अंकित कीजिए, इसे एक नाम दीजिए। यहाँ पे देखिए संख्या रेखा में क्या करना है आपको, एक रेखा खींच देना है इसे, ठीक है। हम रेखा खींच दिए, रेखा खींचने के बाद यहाँ पे एक बिंदु दे दिए, एक बिंदु की जगह पे लाइन खींच दी छोटा सा, इसको हम क्या नाम दिए, जीरो दिए। इसके बगल में हम क्या किए, एक और लाइन खींच दिए, ठीक है, फिर जीरो दिए, ठीक है। एक से नामांकित इन बिंदुओं के बीच की दूरी एक मात्रक दूरी कहलाती है। <clears throat> जैसे कि यहाँ से इसका नाम एक हम दिए हैं, तो यहाँ से यहाँ जो बीच का दूरी है इसको हम क्या बोलते हैं, एक मात्रक बोलते हैं। इन जीरो और एक के बीच का दूरी को हम क्या बोलते हैं, एक मात्रक बोलते हैं, ठीक है। <clears throat> फिर आपको क्या करना है, अगली बिंदु देना है। कितना देना है, जितना दूरी यहाँ जीरो और एक के बीच में उतना दूरी कितना होना चाहिए, एक और दो के बीच में होना चाहिए। तो एक में हम एक जोड़ दिए दो आया, फिर दो में एक जोड़िए, फिर तीन, फिर एक एक ऐसे जोड़ते जोड़ते आपको ऐसे नंबर्स बैठाते जाना है, संख्या को बैठाते जाना है, ठीक है। ये हो गया आपका संख्या रेखा। आप रेखा में क्या बैठा दिए, संख्या, तो कहलाया संख्या रेखा, ठीक है। यहाँ तक इसको आप पढ़ लीजिए एक बार किताब को, ठीक है। इसी रेखा पर एक दाईं और मात्रक दूरी एक बिंदु अंकित कीजिए और दो से नामांकित कीजिए। इसी विधि का प्रयोग करते हुए संख्या रेखा पर एक एक मात्रक दूरी बिंदुओं तीन चार पाँच से नामांकित करती रहिए। देखिए नामांकित करते रहे हैं हम तो क्या आया, तीन चार पाँच छः सात आठ आगे लिख सकते हैं, ठीक है। आप दाईं ओर किसी भी पूर्ण संख्या तक जा सकते हैं। नीचे दी गई पूर्ण संख्याओं के लिए <clears throat> संख्या लिखिए। तो आप क्या कर सकते हैं, दाईं ओर है ना, किसी भी पूर्ण संख्या तक जा सकते हैं। आप जितना लंबा लाइन खींचिएगा उतना लंबा पूर्ण संख्या तक आप जा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे और देखते हैं आगे कि बिंदु दो और चार के बीच की दूरी क्या है। ये जो बिंदु दो है और चार है, ये दोनों के बीच की दूरी क्या है, ठीक है। निश्चित रूप से यह दूरी दो मात-, दो मात्रक है। कैसे दो मात्रक है, हम जानते हैं कि हर जो बिंदु है, जैसे कि हर बिंदु दो बिंदु के बीच में दूरी कितना है, एक एक दूरी है, एक एक मात्रक है। एक से दो के बीच में एक मात्रक, जीरो से एक के बीच में एक मात्रक है। तो उसी तरह से दो से तीन के बीच में एक मात्रक हुआ और तीन से चार के बीच में एक मात्रक, तो कितना हो गया, एक और एक दो, दो हो गया, ठीक है।
संख्या रेखा पर आप देखें कि सात संख्या चार के दाईं ओर स्थित है और संख्या चार से बड़ी संख्या अर्थात <clears throat> सात बड़ी संख्या है चार से। देखिए, हम अभी देखे थे कि संख्या को दिखाना रहेगा, मान लीजिए कि बड़ी संख्या और छोटी संख्या अगर हमको दिखाना है, ठीक है तो किसको दिखाई, कैसे दिखाइएगा यहाँ पे? ये वाला ये वाला चिन्ह है इसका, ये चिन्ह है बड़ी संख्या, ये मतलब जिस तरह से ये, जिस तरफ़ ये मुँह खुला हुआ है वो बड़ी संख्या हो गया, जिस तरफ़ नहीं खुला हुआ है वो छोटी संख्या हो गया। अब यहाँ से देखते हैं हम एक चीज़ समझ सकते हैं संख्या रेखा से। जैसे हम इधर से इस तरफ़ जाते हैं, दाहिने ओर जाते हैं हम संख्या रेखा में तो क्या होता है कि दाहिने ओर जितनी संख्या होती है वो बड़ी संख्या होती जाती है किसके किसके कंपैरिजन में? उसके पहले वाला कंपैरिजन। जैसे कि ये ज़ीरो ज़ीरो से बड़ी संख्या कौन है? एक है। एक से बड़ी संख्या दो है, दो से बड़ी संख्या तीन है, तीन से चार। उसी तरह से सात सात किससे बड़ी संख्या है? छः से भी बड़ी है, पाँच से भी बड़ी है, चार से भी बड़ी। मतलब ये सात है ना, सबसे इधर लास्ट में है। और सब जितना इधर संख्या दिया हुआ सबसे बड़ा है, ठीक है, सात। अगर अगर इसके आगे हम आठ लिख देंगे तो आठ क्या हो जाएगा? सबसे बड़ा हो जाएगा। इसी तरह से यहाँ पे दिखाने के लिए हम क्या किए हैं, अगर बारह लिखेंगे तो बारह पाँच से बड़ी हो जाएगी। यहाँ पे चार है तो चार और नौ है तो नौ सबसे बड़ी हो जाएगी। तो इससे हम संख्या रेखा से ये भी पता कर सकते हैं कि सबसे बड़ी संख्या क्या है, सबसे छोटी संख्या कौन सी है। आराम से हम लोग देख के सिर्फ़ बता सकते हैं। अगर हम संख्या को संख्या रेखा में अगर लिख चुके हैं तो आराम से हम देख ही के सिर्फ़ बता सकते हैं कौन संख्या बड़ा है और कौन संख्या छोटा है, ठीक है। ये बहुत फायदेमंद होता है इसके लिए, ठीक है। अब देखते हैं कि संख्या रेखा पर योग, संख्या रेखा का इस्तेमाल करके हम कैसे योग प्राप्त करते हैं, ठीक है। देखते हैं पूर्ण संख्याओं के योग को संख्या रेखा पर दर्शाया जाता है। आइए तीन और चार के बीच योग देखें। तीन और चार को जोड़ना है, तीन जोड़ चार, ठीक है। इसके लिए क्या करना होगा, यहाँ पे लिखा हुआ है तीर के सिरे पर बिंदु तीन है, ठीक है। तीर का सिरा किसको बोलते हैं? इसको बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पे कौन सा बिंदु है? तीन है, ठीक है। तीन से प्रारंभ कीजिए, चूंकि हमें इस संख्या में चार जोड़ना है, ठीक है। तो क्या करना है, चार बार हमको एक एक ये जोड़ना है, ठीक है, एक एक यूनिट का जोड़ना है। तो यहाँ से तीन से जाएंगे चार में एक बार हुआ, फिर चार से जाएंगे पाँच में एक बार हुआ, फिर पाँच से जाएंगे छः में एक बार, फिर एक बार, मतलब चार बार इसे करना है, तीर बनाना है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करना होगा हमको, तीन से चार में गए एक, चार से पाँच में गए दो, पाँच से छः में गए तीन, छः से सात में गए चार, चार बार आपको जोड़ना है। इसीलिए हम दाईं ओर चार कदम तीन से चार, चार से पाँच, पाँच से छः और छः से सात चलते हैं। जैसे कि तीन जोड़ चार करना है तो हम क्या कर सकते हैं कि तीन में खड़ा होएंगे होके और तीन बार, चार बार चार कदम चल चल देंगे। तो यहाँ से देखें, हम यहाँ से तीन से शुरू किए चलना, एक कदम में पहुँचे चौथा नंबर पे, फिर यहाँ से चले तो पाँचवा नंबर पे पहुँचे, यहाँ से चले तो छठा नंबर पे, यहाँ से चले तो सातवां नंबर पे, तो चार कदम चले हैं हम, कहाँ एक दो तीन चार, चार कदम चलने के बाद हम कहाँ पहुँचे, सात में पहुँच गए। तो ये जो सात हो गया इसका उत्तर हो जाएगा, ठीक है। तीन जोड़ चार का उत्तर क्या हो जाएगा, सात हो जाएगा। यहाँ पे देखिए तीन जोड़ चार सात है।
फिर सवाल है यहाँ पे, संख्या रेखा का प्रयोग करके तीन जोड़ पाँच और दो जोड़ छः, तीन जोड़ पाँच और एक जोड़ छः को ज्ञात कीजिए। तो इसी तरह से यहाँ पहला वाला सवाल में यही करना होगा कि हमको चार में खड़ा होना होगा और कितना कदम चलना होगा आगे, पाँच कदम आगे चलेंगे तो हमको मिल जाएगा। इस तरह से यहाँ दो जोड़ छः है तो दो में खड़ा रहना होगा, दो से खड़ा होकर फिर कितना छः कदम चलना होगा तो आगे का मिल जाएगा हमको। <clears throat> ठीक है, तो इस तरह से संख्या रेखा का इस्तेमाल से हम लोग जोड़ सकते हैं। तो ये आराम से जोड़ने में बहुत आसानी होता है, मतलब बड़ा बड़ा संख्या को नहीं जोड़, जोड़ने में दिक्कत होगा, लेकिन छोटा छोटा जो संख्या है उसको आराम से जोड़ सकते हैं और संख्या रेखा को देख के बता सकते हैं। अगला है व्यकलन करना, घटाना। <clears throat> तो जोड़ का उल्टा होता है घटाना। जैसे कि हमको सात से पाँच को घटाना है, ठीक है, तो हम सात में खड़ा हो जाएँगे और उल्टा चलेंगे इस तरफ। अभी इधर अभी दाहिने तरफ चल रहे थे जोड़ने के लिए, और घटाने के लिए कहाँ चलेंगे, बाएँ तरफ चलेंगे। सात में हम खड़ा हो गए, ठीक है, सात से पाँच घटाना है, सात में खड़ा हो गए, सात से एक कदम चले तो छः पहुँचे, फिर एक कदम चले तो पाँच पहुँचे, फिर एक कदम चले तो चार पहुँचे। कितना कदम चलना है, पाँच कदम चलना है, पाँच बार ऐसे जाना है। पाँच बार जाने के बाद हमको पता चला कि दो में पहुँच गए, तो हम सात से पाँच पर घटा देते हैं तो कितना आएगा, दो आएगा। तो ये संख्या रेखा का इस्तेमाल करके इस तरह से हमने जोड़ को प्राप्त किया, ठीक है, घटाव प्राप्त किया। इसी को बोलते हैं व्यकलन, ठीक है। चार गुने तीन दिया हुआ है तो हम या फिर तीन तीन कदम चार बार चलेंगे, या फिर <clears throat> चार एक ही बार चार चार कदम तीन बार चलेंगे, ये डिपेंड करता है इस पर। तो यहाँ पे चार गुने तीन दिया हुआ था तो हम हम क्या किए, हम हमने मतलब डिसाइड किया कि तीन तीन कदम चलेंगे, तो एक ही बार में तीसरा कदम में पहुँचे, फिर यहाँ से, फिर यहाँ से कितना बार, चार बार किए, तो इस तरह से गुणा किया जाता है, ठीक है। <clears throat> यहाँ पे देखिए सवाल दिया हुआ है, इसमें भी दिया हुआ है सवाल, क्या दिया हुआ है कि दो गुने छः, दो को छः से गुना कीजिएगा तो कितना आएगा। तो आपको क्या करना होगा इसमें, यहाँ पे आप दो चीज़ कर सकते हैं, एक ही बार यहाँ से छठा कदम में चलते हैं, जीरो से शुरू होकर सीधे छः नंबर पर पहुँचे, ठीक है, छः कदम चले, एक दो तीन चार पाँच छः, तब यहाँ पहुँचे, यहाँ पे छलांग मारे, फिर यहाँ सीधे छलांग मारे कहाँ पहुँचेंगे, बारह नंबर पे। दो बार छलांग मारना पड़ा हमको, दो बार में कहाँ पहुँच गए, बारह पहुँच गए। अगर हमको दो बार छलांग नहीं मारना है, बहुत मतलब बहुत लंबा हमको ताकत लगाना पड़ रहा है, तो हम क्या करेंगे, छः बार छलांग मारेंगे। तो छः बार छलांग मारेंगे तो कितना कितना गिनेंगे, दो दो बार, यहाँ जीरो से दो में, फिर दो से चार में, छः में, ऐसे कर करके हम पहुँचेंगे, तो गुना करेंगे इस तरह से, ठीक है। <clears throat> तो ये हो गया गुणन इसमें, ठीक है। इसमें सवाल सब दिया हुआ है, इसमें एक सवाल दिया हुआ है कि ये संख्या है, ठीक है, कितना इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार, दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे के बाद अगली तीन प्राकृत संख्याएं लिखिए। तो अगली तीन प्राकृत संख्या लिखना है तो इसमें जोड़ते जाना है, कितना जोड़ना है, एक जोड़ एक जोड़ एक, मतलब सब में एक जोड़ेंगे, फिर जो संख्या आएगा उसमें एक जोड़ेंगे, फिर एक संख्या आएगा उसमें एक जोड़ेंगे, इस तरह से हमको जोड़ते जाना है। <clears throat> इससे कितना है, दस हज़ार एक से ठीक पहले आने वाली पूर्ण संख्याएं लिखिए। तो दस हज़ार एक से पहले आने वाली पूर्ण संख्या हम क्या करना होगा, हमको ठीक है, एक घटाएंगे तो ये पूर्ण संख्या प्राप्त हो जाएगा। <clears throat> सबसे छोटी पूर्ण संख्या कौन सी है, ये तो सबसे आसान सवाल है। पूर्ण संख्या कहाँ से शुरू होता है, जीरो से, सबसे छोटी पूर्ण संख्या जीरो हो जाएगा, ठीक है। <clears throat> निम्न में परवर्ती लिखिए। परवर्ती मतलब क्या हुआ? आगे का संख्या, इसके आगे, इसके एक आगे का संख्या क्या होगा? तो वो लिखना होगा, तो इसमें एक जोड़ना है, आसान है। निम्न के पूर्ण <clears throat> पूर्ववर्ती लिखिए। पूर्ववर्ती क्या करना है? एक कम कर देना है, एक घटा दीजिएगा तो उसका पूर्ववर्ती निकल जाएगा। चौरानवे में से एक घटाइए तो तिरानवे आ जाएगा, ठीक है। उसी तरह से इसका भी लिखना है। अगला सवाल क्या है कि <clears throat> निम्नलिखित संख्याओं के निम्नलिखित युग्मों में से प्रत्येक के लिए संख्या रेखा पर कौन सी पूर्ण संख्या अन्य संख्या के बाईं ओर स्थित है, इनके बीच उपर्युक्त चिन्ह का प्रयोग करते हुए इन्हें लिखिए। देखिए ये जो संख्या है इसको आपको संख्या रेखा में लिखना है और वो वाला चिन्ह लगा देना है। तो चिन्ह जो लगाना है छोटी और बड़ी के हिसाब से लगाना है। जैसे कि यहाँ पे हुआ ये 530 और 503, तो 503 जो है वो संख्या रेखा में सब पहले आता है, वो बाईं ओर आता है, किसके? 530 के। तो क्या हो जाएगा, ऐसे करके ऐसे लग जाएगा। तो जो भी जो हम इस तरह से बना रहे हैं, मुंह जो खुला है किधर रहेगा, 530 के तरफ, तो यही लिखना है इसमें। अगला सवाल है निम्नलिखित कथनों में से कौन से कथन सत्य हैं और कौन से कथन असत्य हैं। ये जो कथन दिया हुआ है इसमें से सही कौन सा कौन सा गलत है। पहला कथन क्या है, शून्य सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या है। नहीं, गलत है। प्राकृतिक संख्या कहाँ शुरू होता है, एक से, तो प्राकृतिक संख्या सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या कौन सा हो गया, एक हो गया। चार सौ संख्या तीन सौ निन्यानवे का पूर्ववर्ती है, हाँ तीन सौ निन्यानवे संख्या जो है उसमें एक जोड़ दिएगा तो कितना आएगा, चार सौ आएगा। नहीं, पूर्ववर्ती नहीं है, ये गलत हो गया। पूर्ववर्ती में क्या होता है, एक घटाना होता है, तो तीन सौ निन्यानवे में हम एक घटाएंगे तो चार सौ नहीं आएगा, तो ये गलत हो गया। ये भी गलत, ये भी कथन गलत है, ऊपर वाला भी कथन गलत है। शून्य सबसे छोटी पूर्ण संख्या, ये सही है। पूर्ण संख्या कहाँ शुरू होती है, जीरो से, और शून्य शून्य से, और शून्य क्या है, सबसे छोटी हो गई। अब यहाँ पे है जो छः सौ है, संख्या पाँच सौ निन्यानवे का परवर्ती है, हाँ है। पाँच सौ निन्यानवे में अगर हम एक जोड़ते हैं तो क्या आता है, छः सौ आता है, ठीक है। <clears throat> सभी प्राकृतिक संख्याएं पूर्ण संख्याएं हैं, सभी प्राकृतिक संख्याएं पूर्ण संख्याएं हैं, हाँ पूर्ण संख्याएं हैं, सभी प्राकृतिक संख्याएं पूर्ण संख्याएं हैं, सब पूर्ण संख्या के अंदर में आती है। दो अंकों की पूर्ण दो अंकों की पूर्ण संख्या का पूर्ववर्ती एक अंक की संख्या कभी नहीं हो सकती है। हाँ सही है, एक दो अंक की अगर, हाँ हो सकती है, गलत कथन है। दो अंक का जैसे कोई भी प्राकृतिक संख्या है, जैसे दस है, दो अंक का संख्या है, उसमें से एक घटाए तो क्या होगा, नौ आएगा, नौ क्या हो गया, एक अंक का हो गया, तो वो तो वो तो हो ही सकता है, तो ये कथन गलत है। एक सबसे छोटी पूर्ण संख्या, ये भी कथन गलत है, सबसे छोटी पूर्ण संख्या जीरो है। प्राकृतिक संख्या एक का कोई पूर्ववर्ती नहीं होता, नहीं होता। हम अगर जब देखिए यहाँ पे ये सवाल इसीलिए दिया गया है, ये कंफ्यूज करने के लिए दिया गया है। अगर यहाँ पे बोलता कि पूर्ण संख्या का कोई, पूर्ण संख्या एक का कोई पूर्ववर्ती नहीं होता, तो गलत हो जाता। ठीक है, लेकिन यहाँ पे क्या लिखा है? प्राकृत संख्या एक का को, कोई पूर्ववर्ती नहीं होता है, सही में नहीं होता। प्राकृत संख्या जी एक से ही शुरू होता है, एक से पहले कोई पूर्ववर्ती नहीं हो सकता है, वो प्राकृत संख्या का, लेकिन पूर्ण संख्या का होता है। अगला सवाल यहाँ पे दिया, पूर्ण संख्या एक का कोई पूर्ववर्ती नहीं होता, ये गलत है। पूर्ण संख्या एक का पूर्ववर्ती क्या है? ज़ीरो है, क्योंकि ज़ीरो शून्य जो है एक कहाँ शुरू होता है? मतलब पूर्ण संख्या कहाँ शुरू होता है? शून्य से शुरू होता है। पूर्ण संख्या तेरह संख्याओं ग्यारह और बारह के बीच में स्थित है? नहीं, ग्यारह के बाद बारह आता है, बारह के बाद तेरह आता है, ग्यारह और बारह के बीच में तेरह नहीं आता है, ये गलत हो गया। पूर्ण संख्या ज़ीरो का कोई पूर्ववर्ती नहीं होता, नहीं होता, ज़ीरो का कोई पूर्ववर्ती नहीं होता है। दो अंकों की संख्या का परवर्ती सदैव दो अंकों की संख्या होती है। हाँ, ये कथन सत्य है कि दो अंक का नहीं, ये भी सत्य कथन, <clears throat> ये भी कथन गलत है, क्योंकि दो अंकों की जो संख्या होती है, जैसे निन्यानवे है, निन्यानवे दो अंकों की संख्या है, इसका परवर्ती क्या होगा? सौ हो जाए, एक जोड़ देंगे तो वो तो तीन अंक का संख्या हो गया, मतलब ये भी गलत है। ठीक है, <clears throat> आगे हम लोग नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे पूर्ण संख्याओं का गुण, पूर्ण संख्या का गुण क्या क्या होता है वो समझना है हमको।